तो एक बर फिर से इस वीडियो में हम आपके पास आए हैं इससे पहले हमने आपको दिखाया था कि सुशान सिंग राजपूत ने आतम हत्या कर लिया है और उसके बाद अब आपको बता दें कि उनके शव को बांदरा से जहां पर वो रह रह रहे थे जिस फ्लेट में वो रह रहे थे वहां से पुलिस ने कबजे में लेकर शव को पोस्ट मॉर्टम के लिए भिजवा दिया ह वहीं अब आपको महराष्ड से सीधा उनके गाओं में ले चलते हैं पतना पतना में यहां परिवार है उनके माता-पिता और जब से यह घबर आई है तब से उनके घर पर जो है लोगों का जमावड़ा लगा हुआ चाए मेडिया वाले हो गए चाए उनके परिचित हो गए आसपास वाले हो गए उनके जानकार हो गए वहीं उनके मामा भी जो वहां किसी छेतर से विधायक हैं वो भी आये और इस्थानिय लोगों ने भी इसको आतम हत्या नहीं बलकि हत्या करार दिया है और आखिरकार किस तरीके से ये आतम हत्या नहीं ये हत्या होगी हम आपको इस वीडियो में दिखा रहे हैं उनके परिजनों और जो जानकार लोग हैं सुशान सिंग राजपूत के जो पटना में उनके इस घर में रहते हैं और उनके घर देखी कितना एकदम सिंपल घर है उनका जहाँ पर उनके पुराने टॉफियां रखी हुई है और पुराने समान है बिल्कुल सादगी भरा एकदम है कि जैसा यहाँ पर यह किसी बॉलीवोड हीरो का नहीं बलकि किसी आम इंसान का घर हो एकदम सिधे और सादगी के तरीके से सुशान सिंग राजपूत का परिवार इस घर में रहता था यहाँ पर सुभे से मेडिया वालों का और जानकारों का जमावड़ा लगा हुए सब वीडियो बना रहे हैं और सब कई लोग जो हैं धंडस बढ़ाने के लिए पोँच रहे हैं हलाकि उनके माता पिता तो अभी सामने नहीं आ रहे बात करने के लिए उनके परिजन सामने नहीं आरे बात करने के लिए लेकिन उनके मामा जो की विधायक हैं उन्होंने मेडिया से बारचित की हम उनका भी वीडियो आपको सुनाएंगे उन्होंने क्या कहा वहीं स्थानिय लोगों में काफी रोश है और उन्होंने कहा कि एक राश्टवादी जो तो सोच के युवक्त है उनकी आतम हत्या नहीं उनकी बलकि हत्या कर दी गई है आए सुनिये क्या कहते हैं पटना में पटना के लोगों और सब्सक्राइब बात है कि यह हत्या बिलकुल यह हत्या नाजवाद और राजपुत महासवा इसकी मांग करती है हम राजपुत महासवा हम इसे हत्या की जहांच की मांग करते हैं CBI से अमिट सा से हम नरेंद्र मोदी से के एक राश्टवादी युवक्त की हत्या हो गई महारास में और महारास में कोई भी राश्टवादी आदमी कोई भी नौजवान सुरक्षित नहीं है यह मैं बता दिना चाहता हूँ और यह इसकी तो जहांच होनी चाहिए CBI से अगर सरकार नहीं करती है तो निर्षित नुट से दुर्भाग होगा बिहारियों के लिए बिहार के नौजवानों के लिए राध्पुत समाज के लिए इसलिए राध्पुत महा सभा मांग करते हैं कि माननी आमिस साजी से माननी कि प्रधान मत्रीजी से कि इसकी नियाई जाच हो CBI से जाच हो क्योंकि आपने देखा कि अभी कुछ दिर पहले उनका मैनेजर आत्भात्या किया था और हत्या होने के बाद जिस तरह से उनको दबाव में चाहिए वो पुलिस का दबाव हो प्रशासन दबाव हो लोकल दब करते हैं सब लोग मरमाहत है और आप देख रहे हैं कि बहुत हीं व्यक्तिगत च्छती भी है और उभरता हुए कलाकार की च्छती भी है निश्यत तरपर इस प्रक्रिया की जाच होनी चाहिए महराष्ट में अक्सर देखा गया है कि बिहारियों के साथ जिस तरीके का सलुख किया गया उसके बाद अब जब इस तरीके का आरोप लग रहा है तो किस तरीके के कदम उठाने के लिए सरकार सोच रही है कि आज पृष्टितियों को इसको संवेदरा को व्यक्त करते हुए और इसकी मांग को की जाएगी और सब लोग यहां पर उपस्तित हैं और परिवार से मिलकर और पुरी विस्तित जंकारी भी करनी है और जंकारी करने के बाद इस बात को भी करना चाहिए कि इस प्रकार के पूरी मांग जाच होनी चाहिए जाच में दूद का दूद पानी का पानी होना चाहिए जंगकारी पारिवार के दिश्टे से मिली है तो तुरंत में यहां व्यक्तिकत रूप से मिलने आया हूं और महात हैं सब लोग कि उबढ़ते हुए सितारे को इस प्रकार का हस्र होना य हुआ को अब तो आपने सुना वीडियो में किस तरीके से जो है किन विहाव पे उन्होंने यह कहा कि यह आतम हत्या नहीं हत्या है और इस मामले की जांच जो है है? महराष्ट सरकार को करने चाहिए और निश्पक्ष्टा से जांज करने चाहिए कि आखिरकार इस अभरते हुए सितारे में, सितारे के साथ क्या हुआ है? किस परिस्थिति में उसकी मौत हुई है? वह अथम हप्क है, यह तो गारवाई या पुलिस करेगी यह उसके बाद निकल बहुत कर आएगा जिब घृप झाल